हेलो स्टुडेंट्स वेलकम है और आगे नो माई चैनल जानकरी है तो मैसल फित अभिलाशी शर्मा अज वीडियो चासी गल करांगे बिजनस स्टडी दा जो प्लस वन लेवल दा कॉंसेप्स है हुए हिंदू अंडिवाइडर फैमली इस कॉंसेप्स दे बेस कुछ बिसिक नालिज दे MCQ जो एक्जाम दे पॉंट आपी हो तो बड़ए इंपॉर्टन नहीं आज दि वीडियो दे वीच अग्यवदी है अज देवरे स्टॉपिक देवरे गल करने तो पहला इक गल त्यानरुक के सानुख पता होवे हुअ चीज है हिंदू अंडवाइडर फैमली या जे एच एफ ज्वाइंट हिंदू फैमली स्टुडेंट्स आज जो तो वसी गल करांगे ऐस दी वीडियो दे वीच त्यान रखोए थे मैं कले परिवार्दी गल नहीं कर रहा क्योंकि सब्जेक्ट साड़ा बिजनस स्टुड़ीज है तासी हुएफ या जेएच एफ दे वीच फैमिली बिजनस दी गल कर रहा है की हुंद है है जेएच एफ और हुएफ इस यूनीक टाइप अफ बिजनस एंटिटी जो जेएच एफ है जॉइंट हिंदु फैमिली या हिंदु आजवाइडर फैमिली अपने आप दे वीच एक विलक्षन टाइप दी वपारक इकाई है इस वपारक इकाईदा जो जो जॉइंट हिंदु फैमिली दी वपारक इकाईदा जो मुखी है सबतों एजड मेल मेंबर होंदे है जिसनों करता कहन देने जो हर टाइप दे कारोबार दे लिए बिजनस दे लिए फैनास मतलब वित दे लिए जिम्मेवार होंदे है सारे मेंबर परिवार दे बराबर हक रख देने मलगियत रख देने पूर्वजान दी संपत्ती दे जो इंसेस्टर प्रापरटी है उन्हानों फैमिली इच मिल दी है उदे उपर सारे अंदा हाग है ते उन्हानों वसी को पार्शनर जा सहपागी के है जानता है अंडर हिंदू ला एन एक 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 परिवार है जिसे विच सारे व्यक्ति रेखिक तोरते उत्रे हों देने मतलब एक लाइंच लगे हों देने उपर तो लेके नीचे दाख from a common sister and including their wives and unmarried daughters उना दे आम पूरवस जोने उना तो लेके दादे पड़ादे तो लेके उना दे बेटे उना दे पतनियाँ आनवेयाँ तीयाँ वस सारी एक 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 मेंबर जे तोरते हों दियाने सकूल हिंदु लॉग जो हिंदु लॉग प्रिंसिपल ने मतलोग बेश दे होते हैं एकश्ट से विच दो पार्ट ने दे जो साटे देश दे बीच हिंदु लॉग आदे एकॉरडिंगली हिंदु सेसेशनक्प सेफ नाइन फिफिटी सेटे से अगरिव लिए जिनारों दो स् जो मिताक्षरा दा कानून है जो प्रिंसिपल है एच यू एफ दे रिगार्डिंग ओ असम ते बंगाल नू छटके सारे देश लागू हुंद है सनु हैस राइट वाइवर्थ इन दे ज्वाइट प्रॉपर्टी जन्तों ही जो पुत्र है उदा दिकार हुंद है सारे बेटिया नू ब्राबर्दा दिकार है और मेल मेंबर्ज आर काल्ड को पार्शनर्स मिताक्षरा दे कार्डिंग ली सेकिंड स्कूल ओफ हिंदू लॉज है जो प्रिंसिपल है ओ है दिया भागा दिया भागा किया है अप्लिकेवल इन बेंगालांड असम यह सिर्फ बेंगालां ते असम चलागों तिल 1956 फीमेल मेंबर्ज वर नोच हैविंग अनी राइट इन फैंबली प्रॉपर्टी सम मॉडिफिकेशन है बिन मेर इन हिंदू सक्सेशन एक्ट इन 1956 दा जो हिंदू सक सेशन एक्ट है उससे एकॉर्णिगली फीमेल मेंबर्ज मों प्रॉपर इज कोई राइट नहीं सी बात दे विजए देश सुदार की थे कि इस तरंग दिना दो स्कूल ओफ तॉर्ट्स चेड़े ने चल रहे ने जिनूं थॉर्ट्स ओफ हिंदू लाज कहने है साथे देश ज्यूं दो तॉर्ट्स ओफ और विजम पार इसापन देश्ड देश्ड दार बिए याव्ट की चार ए चूर्ण जुञ्ट ओफ इल्ड यूट्स बबर्टे है वानवी तो असुड पर्टी ओवरर्ट्स वानविजग पर्ट ट्वर्टी जिए शंचे घट डिस ए तॉट् contribution of the members, the option is all of the above व्यक्तियां द्वारा दी जोना दी सिंजुक्त पुन्जी है ओदे अधारते इस्टेबिश हों दी है joint Hindu firm या ancestral property जो जद्धी जदाद मिली वी है या member आप contribute कर देने या उपर देते सारे सोच ज़रा की answer हो सकते है मेरे खलत उसी chapter नो पहला पढ़ चुके होंगे और मैं हमेशा कहना है जेकर MCQ करने ने पहला detailed देविट सानु content देवारे knowledge होनी ज़रूरी है आँ answer चेक करीए तोड़ answer सही है जा गलत answer of this question is ancestral property joint Hindu firm एड़ा joint Hindu family business है इन्हों establish किता जासा है जदी जैदाद देना जो पिता पुरुफी सानु जैदाद में लिए दाद दे पड़ता दे तो होना देना established business होनद है next question is question number second minimum number of members to form joint Hindu family एक संजुक्त Hindu परिवार Hindu succession act कर्टो कर किन्ने मेंबरानी गिनती नाड़ बंद है four options are there A2 B3 C4 and G is five मेरे एकाल तो सी सोच चुक्के होंगे आओ इदा answer चेक करिए answer exact answer of this question is two minimum two members are required to form joint Hindu family business okay मैं बार बार word business जैद नहीं भी बोल रहा है joint Hindu family बोल रहा है आज जैसी concept family business दे point of view तो ही discuss कर रहे हैं त्यान रखो question number third the liability of the co-partners in the H.U.F. is dash जो H.U.F. हिंदू undivided family दे विच जो सह सह पागीदार ने उनना दी देंदारी dash होंदी है चार option ने unlimited असीमित होंदी है B option is depends on situation स्थितिते निर्बर कर दी है C option is limited सीमित होंदी है D option is limited to their share उनना दी हिस्से दक सीमित होंदी है सोचो ज़रा की answer है मेरे खाल तोसी हरान नहीं हो रहे होंगे राधर तो नों पता होएगा Next असी answer check करी answer is limited to their share उनना दे हिस्से दे अनुसार ही सीमित होंदी है जिना को नदा हिस्सा बंद है number of co-partners दे accordingly उनना दा liability भी उस तक ही सीमित होंदी है हर एक co-partner दी next question for students joint Hindu family is governed by जो सुन्जुक्त हिंदु परिवार है dash दोरा चलाए जान दे किड़े नियम दोरा चलता है पांचिप Act 1932 Companies Act 2013 Hindu Succession Act 1956 both A&C मेरे खाल तोसी exactly यह दा answer जान चुके होंगे क्योंकि मैं starting दे भी topic नो डिस्कस भी कार चुके है कुछ ब्रीफली आओ आंसर चेक के लोड़ा आंसर इस कुशन दा आंसर है C Hindu Succession Act 1956 Hindu उत्रादिकारी Act 1905 next question number 5 who takes decision in joint Hindu family joint Hindu family जो सारे फैसले कों लंद है बड़ा simple question है students A. all member B. option is consensus सहमती या तो सारे member B. option है सहमती C. option is females जो family दिया ने D. option is करता ये थे word है और त्यान रख्यो written mistake is there who takes decision in joint Hindu family मेरे काल तो उन्हों इस आंसर पता हुएगा आओ आंसर चेक करिए इस आंसर है करता clear students जो करता है the head of the H. U. F. is called करता he is the senior most male member of the family player है मैं तो नहीं पहला विदास चोके है जो male member है senior most है is they currently ओ करता हुँद है head of the family है question number six identify which statement is true among these and which one is sorry identify which statement is true and which is false असी ये पहचानना है ये ना दे भी जो केड़ी statement सही है false नहीं असी चूलना एक अपने आप सोचों जड़ी है true ने ओ अपने आप होएगा true ते false ता भी सानू पतला जा केड़ी गलत है any person can become member of HUF कोई भी व्यक्ती HUF दा member बन सकत है value option second option in a HUF business in the event of the death of any co-partner his wife can claim share of profit जे कर किसे co-partner दी death हो जन दिया था उसी wife दे नो claim ओ wife claim कर सकती है profit दे भी चों हिस्सा लेन दे ली third one is in a HUF business the liability of the करता is unlimited HUF दे वीच जो करता दी liability है और unlimited है असी दसन है कि इस जो KD statement ठीक है त्यानल select the correct answer options options आड़े को की ने first and third B option is two second and third C option is first and second the option is none of the verb त्यानल लेखो एना जो KD statement ठीक है any person can become the member of the HUF कोई व्यक्ति बन सकता है यदा इदे वर असी सोचना है कि ने जो KD statement absolutely ठीक है ओके right answer में खल तुछ चूच चूच क्योंको right answer of this question is two and three क्योंकि कोई भी व्यक्ति आपके member नहीं बन सकता बाग की दोनों statement ठीक ने जो HUF दे वीच करता है उदी liability unlimited हों दी है इस तों इलावा जे death हो जे ओ पार्शनर दीता हो दी wife नो profit दे वीच हो हिस्सा हो claim कर सक दी है clear answer B is the answer two and three statements are true त्यान रख़्िया से true statement चुनिया ने false नहीं चुनिया आपने हो false करी होगी any person can become member of HUF जे हुजा पुछ है विया होगा okay students next question दे वालबाद रहे है question number 7 HUF should be registered with HUF नो dash दोबारा registered करवाना जुरूरी है A option not required at all किसे हालत जुरूरी नहीं है registrar of the societies C option is registrar of firm D option is registrar of companies मेरे खाल तुसे यता answers जान दे होगे our answer नो match करिए right answer of this question is not required at all HUF दी registration करवानी जुरूरी नहीं है जे कर Hindu undivided family दा business है कोई वोदी registration करानी जुरूरी नहीं है number 8 who can be the co-partner in HUF HUF दे विच को-partner से कर्मी कौन हो सकता है 4 option ने A. daughters of the family B. sons of family C. both A and B D. नानो दावव परिवार्दियां तियां परिवार्दे पुत्तर दोनो A and B उना विचो कोई भी नहीं right answer में जल तुसे जान दे होगे our answer check करिए right answer is both A and B but important information में तर उना दे शेयर करने वाला है क्योंकि A and B ता उनू कहीं अनू गलत लगदा होएगा को पार्शनर्स दे वारे अब अपना इदे वारे डिटेल दे विच स्टडी करिए थोड़ा ब्रीफ है पर prior to 2005 amendment in Hindu succession act 1956 the daughter on her marriage ceased to be the member of her father's HUF एक व्यात ती HUF दे विच की सहकर्मी हो सकती सी इदे वारे में डिस्कस कर रहा थोड़े हा हिंदू जो उत्रादिकारी एक टुनिसोच पंजा है और दे विच 2005 जो सोद तों पहला ती उस दे व्यात अपने पिता दे HUF दा मेंबर बनना बंद कर दन दी सी ओ दा मेंबर नहीं रहन दी सी अथे अपने पती दे HUF दा ओ मेंबर बन जन दी सी लेकिन ए अमेंडमेंड कीती गई किती चाहे व्याई है जा अन्व्याई उसनों पुत्तर दी तरह ही को पार्शनर जड़ा मने आ जानता है ए अमेंडमेंड कीती गिया है हिंदू सक्सेशन एक्ट नाइंटिन फिफ्टी सिक्स दे वीच दो हजार पंच दे वीच समझ लग गया स्टूरेंट्स आओ ने क्विशन देखिए विच व दा फालेंग कैन वी ट्रीटेड अजड़ांटिज ओफ एक्ट वूफ फॉर्म बिजनस पॉइट ऑफ एक्ट वूफ फॉर्म आप बिजनस इन अदे वीच व केडी स्टेटमेंट नो तूसी यदी डिस अद्वांटिज मन सकनें सब तो पहली स्टेटमेंट है एक्टिव बिजनस है जरनली लिमिटेड फाइनेंशल और मैनेजेरियल रिसोर्सेज एक्टिव कारवार देवी चामतोरते सीमित वित्ती ते प्रवंद्र की स्रोथ हूं देने B option is there is always a lack of motivation among the members to work hard सारे members जे वीच हमेशा कम करने ली motivation दी कमी देखनों मिल दी है Next is since the करता वाँ has absolute freedom to manage the business there is scope for him to misuse it for his personal gains क्योंकि करता को सारी पावरा हुं दिया ने business दी प्रवंच लां दिया इस करके वो कदे भी अपनी पावरा दी दूरवरतों कर सकता है D all of the above इन्हा जो केडी option दो लग दिया कि हुए अच्जू एफ दी डिसडवांटेज है मेरे खल तुसी सोच चूप क्योंकि आओ आँ अंसरे करिये Right answer is all of the above इतिन दिया तिन लिमिटेशन जाद डिसडवांटेज ने हुए अच्जू एफ दिया देश दे अनुसार केती जान दिया Number A Member's status in the family परिवार विच मेंबर दी स्थिती की है Amount of work done by the member एक मेंबर ने किते के काम दी मात्रा किनी है Equally ब्राबर D according to the A's of the member Member दी उमर दे अनुसार मेरे खल तुसी option जानना चाहोगे तुसी भी सोच चुके होगे And the right option of 10th question is Equally जिनी profit sharing ratio है सारे members दे विच की हों दी है ब्राबर हों दी है समय लगे students आओ गे वादी है question number 11 HUF continue to exist even upon the death of the करता करता दी मोट तो बाद भी HUF जो business है और चलदा रहेंद है चार option ने Partially false कुछ हाथ तक गलत है False पूरी तरह गलत है Partially true थोड़ा जाठ ठीक है और D true जो बिल्कुल साच है Answer of this question is student आओ चेक करिए दुसी सोच चुके होंगे The right answer is true HUF continue करदा रहेंद है जेकर किसे करता जेकर family देविच करता दी डेथ भी होजे Business remains continue Question number 12 HUF cannot enter into partnership agreement with others जो Hindu undivided family business है वो agreement करके partnership देविच किसे होर नाल enter नहीं कर सकता partnership firm दे रूप देविच समझोता नहीं कर सकता HUF जो family business है असी option देखिया ने A partially false कुछ हाद तक गलत है false बिलकुल गलत है partially true थोड़ा साच है D option is true बिलकुल साच है समझोता कर सकता है नहीं एदा मदलब असी यह ना देविच हो देखना है एदा right answer है student इस question दा जो तुस्षी सोचा हो देखना है और check three right answer is false एदा मदलब हुआज यूएफ partnership agreement देविच अपने अपनों convert कर सकता है agreement is possible उपर statement सी नहीं कर सकता है इस करके statement false है question number इस तो बिलकुल कर देखना है हुएफ दा इस चो अडवांथेज की यह लाव यह favorable credit standing अनुकूल क्रेडिट फेवरेवल जड़ा अनुकूल रहेंद है मनलो स्थाई रूप देविच greater management ability profit incentive none of the above इनन देविच हो केड़ा हुएफ business हों दा लाव है त्या आन्ना student तुसी सोच चुक्के होंगे right option देखिए and the right option is this answer is none of the above इनन चो कोई भी advantage हो हुएफ दी नहीं है ना था कोई profit incentive वाला concept है देविच स्थूडेंस इस देविच हो कोई भी advantage नहीं है ना था favorable credit standings हो सक दिया ना greater management ability हों दी फैमिली दे अंदर सारा कुछ होँए ना ही profit incentive ही होंदा किसे देविच स्पेसिफाइड so next question दी गल कर दें आसकी question number 14 question number 14 what is the maximum strength of HUF HUF the maximum strength की है answer तो रड़े सामने आ चुक है मेरे खलत सी जान दे होगे A option C 20 B no limer C 10 D 40 HUF दी वत्वा जड़ी थाकत मीन्स strength किन्ने मेंबर हो सकतेने no limit is the answer B option is क्योंकि जिनने family member होने होने maximum दी कोई दे होते limit नहीं है question number 15 दी गल कर दें students जल्दी-जल्दी क्योंकि video भी लंबी होगे question number 15 does HUF arise from a contract next ये HUF किसम्जोते दोबारा पैदा होंदे मेरा business है A option is no HUF arises only from status HUF सिर्फ स्थिती तो अपने आप ही पैदा होंदे B option is yes सम्जोते नाले पैदा होंदे C option is both A and B D option is none of the A and B मेरे खाल तुसी जान चुक्य होंगे आओ इदा answer check करिए जो तुसी आप सोच रहे हो No HUF arises only from status एक family status family देविट HUF और जो Hindu succession act है उसदो अपने आप जो business conditions ने पैदा होंदे याने इदली कोई contract return contract नहीं होंदा clear student इस तो बाद question number 6 next question what are the schools of law under HUF HUF देवादीन जो schools of law ने ओ किने ने या किडे ने what are the schools of law under HUF A. मिताक्षरा B. मोती भागा C. देया भागा D. बोथ A and C मेरे खाल है ये questions सारे students जान दे होंगे क्योंकि ये देवरे मैं discuss भी कर चुके हैं इस question दा जो right answer है D. ओप्षिन इस बोथ A and C जो school of law under HUF ने ओ thoughts ने ओ किडे किडे ने जडे प्रिंसिपल लागू हो रहे ने सारे देश देविच मिताक्षरा एंड देया भागा clear next question what is the ancestral property in HUF which a man inherits from जदी जैदाद की है HUF देविच जिसनों मनुक विरास देविच प्रापत कर देए चार ओप्शन ने any of his three immediate male ancestors father grandfather and great grandfathers उस दे पिता दादा अतिक प्रदादा तों प्रापत होई कोई भी संपत्ती उसनों असी ancestral property मन देया चिजो एफच और B any of his two immediate male ancestors उसनों ठीक पहला देज़े दो male ancestors ने father and grandfather पिता ते दादा दी संपत्ती कि उसनों असी हच जो एफ दी ancestral property मन दे सी ऑप्शन इस immediate male ancestor father only के बल पिता दी संपत्ती नों असी उना दी ancestral property मन दे हच जो एफ देविच नानों हो दीज एना चो कोई भी नी मेरे खाल right answer तोड़े जो बहुत करद नों आता होएगा जिना नों है इस वेरी गुड दे आर दूइंग एक्सिलेंट और आई राइड आंसर तोड़े आल डिसकस कर दे है दे विच अंडर क्यों इस गालनों any of is three immediate male ancestors ठीक उस तो किसे भी व्यक्ती दे पहला दे तिन male ancestors दे जोड़ी property है हुएफ दे विच ancestral property दे रूप दे विच मन नहीं जान दी है जद्धी जयदाद दे रूप दे विच father grandfather ते great great grandfather जो पर दादा है दादा पीता ते पर दादा तिन ना दी जो property है उस नों असी जद्धी जयदादा हिस्सा मान दे है हुएफ family business दे विच नेक्स कल कर दे है students question number जो साड़े रूप दे रूप दे विच question number है साड़े को 16 नों तो बाद question number 7 दा management of joint Hindu family is सुझुकत हिंदु परिवार्दा परवंदन डैश होंदा है decentralized भी केंदरी करीत होंदा है centralized केंदरी करीत होंदा है बहुत है और भी दोनों हो सकते है none of the world जा दोनों नहीं होंदे right answer of this question is centralized क्योंकि सारा जो बादा परवंदन हों करता दे हाच्चोंदन है उदे को full-flesh powers ने right answer is centralized next question is question number 18 minor becomes co-partner of H.U.F. as soon as takes birth in the family एक नवालग परिवार विच जनम लंदे सार H.U.F. दा सह कर्मी बंजन दै चार ओप्शन ने A.F.D. conditional C. true D. नानो होदा दीज गलत है है नहीं बंदा कुछ शर्ता होंदियाने या ठीक है या ना चो कोई भी नी right answer of this question is true and true by birth ही जो ज़दो ही किसे minor दा बर्थ होंदा है दा सब्सक्राइब लिच अब भी चार देवीचे कोब आशनर बंजाए नाइटेन वह इस दा मेंन सोर्स ऑफ कापिटान एज देख बिजनस बिजनस देवीचे में पुंजीदा साधन की ए पहले भी दिन आजा रेटटर कोशन आ चुक या इतना सारे नों आनदा होएगा एंसेस्ट्रल प्रापरटी जद्धी जैदाद बी गौर्ब्रेंट्स प्रापरटी या गौर्ब्रेंट्स एल्प फ्रेंज्ट्स प्रापरटी ननुह दावाव आओ इदा answer चेक करिए क्योंकि दूसी सारी जान दे होंगे right answer of this question is true and yes we judge कर चुके होंगे ancestral property जद्धी जैदाद question number 20 दी गल कर दें total question number 20 which of these is not true केड़ा इस नो ठीक नहीं है statement देती है हम याने in GHF joint Hindu family करता है unlimited liabilities करता दियां आसी मन देंदारियां हों दियांने joint Hindu family business is covered by Hindu law GHF जो हिंदू कानून है उस दुवारा cover up कीता जानते C option is minor cannot be a member of the joint Hindu family business minor joint Hindu family business the member नहीं बन सकता in joint Hindu family all the powers are vested in the card GHF business दे वीचे सारी जो powers ने करता दें हता है जो नहीं आने मेरे खाल तोसी right answer सुच चुके होंगे क्योंकि इसी सुचना है ना जो केड़ी statement true नहीं है so a minor can't be a member of Hindu joint Hindu family business यह दे लिख है नहीं बन सकता जुदों की किसे भी minor दा जनम होंदे सारी यो हो Hindu und wider family business मेंबर बन जनता है मेरे का स्टुटेंट तोसी समझ जो के होंगे आज दे सारे questions नूँ रादर ही ट्वेंटी नी ट्वेंटीवन स्टुटेंस दे विच किते एक गलती है तो स्टुटेंस इकाल क्या आन रोखो बहुत सारी यहां वीडियोज अलड़ी इस चैनल दे उतने तुसी उनना नूँ देख साकते हो आनवाले समेच होर वीडियोज भी आनगी है उनना दा भी इंतिजार करो ते अपना score calculate करके देखो देखो ये 21 questions नहीं तो रोड़े किन ने ठीक सी ताकि नेक्स राइम एफ़े रिगारण कोई भी कुस्टिन आवे तो रोड़े शीखो वे त्राइब वेस्ट थैंक यू वरी मच